Hi friends, welcome to my episode. मैंने आपको पहले दिखाया था मेरी सीरियल सिर्फ तुम का देहरादून का शूट और अब मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरी सीरियल सिर्फ तुम का शूट मुंबई में कहां होता है और मैं इवा से सुधा शर्मा सुहानी की मम्मी कैसे बनती हूं तो मेरा रूम, मेरा सेट वो सब मैं आपको दिखाऊंगी, तो चलिए मेरे साथ, देखते हैं कलर्स का सिर्फ तुम और उसकी सुधा शर्मा, हम निकल चुके हैं सेट पर जाने के लिए, और रास्ते में ये टोलना का आता है, यहां पर ये भरा हमने टोल, और चल पड़े हम अपनी स्टूडियो की और, ये रास्ता मुझे सुबे सुबे बहुत अच्छा लगता है, इस वेरी ब्यूटिफुल और ट्राफिक बहुत कम रहता है, तो ये मॉर्निंग ड्राइव में बहुत पसंद करती हूं, और हम पहुंच गए हैं, हम पहुंच गए हैं सेट पे, य तो यहां से चलके अब हम जा रहे हैं, सिर्फ तुम के सेट पे, यहां पे बहुत सारे सेट्स हैं, अलग-अलग शोस के, ये रहा, सिर्फ तुम का सेट, ये है हमारा कमरा, अलग Grup स्क एल-ग, अब हम पटापट ड़ी होते हैं तोできलार, हमिस कह बहुत जैसे, शोरी और उनों के कहने हैं, घ्मपनएक कह निया lesi बाटाधर हर्ते हैं, तो इस शोओ में मेरा मेक बहुत ऑट सिंबटाप में में हैं इसलिए बहुत ज़्यादा चीज़े नहीं लगते हुए बहुत सटल टोन्स बहुत न्यूट टोन्स यूज़ करती हूँ मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या-क्या निकाला है यह से यह है मेरा मेकप बॉक्स और यह मेरा प्राइमर आईशाडो ब्लश वगएरा सब कुछ यहाँ पर पड़ा है जैसे कि मैंने कहा न्यूट टोन्स यूज़ करती हूँ तो अब यह सारी चीज़े यूज़ करके मैं अपना मेकप करूंगे अब मैं अपना लिक्विड फांडेशन लगा रही हूँ मैं पी ए सी का है एच टी लिक्विड फांडेशन यूज़ करती हूँ और मैं क्राइलाउन की स्टिक भी मिक्स करती हूँ तो मेरा बेज बहुत ही नैचरल लगता है उससे और इसो अवरना दीदी मेरे बाल कर दो कर दो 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 में अब मैं करूंगी कॉंटूरिंग अगर आप कोई भी फोटोग्राफी या फिल्मिंग कर रहे हो जिसमें बहुत सारी लाइट स्यूज होती है तो कॉंटूरिंग बहुत जरूरी होता है नहीं तो आपका फेस बड़ा फ्लैट लगता है तो नाक को चीक्स को शेप देना जरू अब मैं अपना मेबलीन का कंसीलर यूज कर रहे हूं और अब बारी है सेटिंग पाउडर की आपका एक बार पूरा बेज हो जाए उसके बाद यह सेटिंग पाउडर अप लगाते हैं जिससे वो बेस टिका रहे है इसको अंडर आई से मैं भी स्टार्ट करूंगी इसको आपको हलके से दबाना है फेस पे ताकि वो पाउडर सेट हो जाए झाल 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 अगर आपको डीटेल्ड वीडियो चाहिए कि मैं कौन से प्रोड़क्ट्स यूज कर रही हूँ और कैसे मैं आईशाडो करती हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना तो मैं उसके लिए भी एक डीटेल्ड वीडियो बनाऊंगी और उसके पहले मेरी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करना बिलकुल मद भूलना और आप ये सब लाइक करते हो, कमेंट करते हो तो मुझे बहुत एंकरेजमेंट मिलती है और मुझे बहुत अच्छ पर आपना मात तो राकिष पेला नजावाइता करता है ये मेरा YouTube चैनल है हुप के हेलो एव्यों है अर अकाश्या बतारे कि हम पहले सीन में है अके यह माहम का पहले सीन में हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कर दो कि तो आप जो कर दो सो जॉआ है कि यह सुझ आप तो यह है कातिक हां काटिक से हाइब कार्तिकर सुभे considerations, कार्थक रोक तुभे कहने गारी केमरा के बहर ही चला जाते है। को सुभे हमको स्क्रिप्ट देते हैं सीन नमः बताते हैं, कॉस्ट्यूम देखते हैं श्माहिक नी प्रॉग क domains yeah अभनय जाते हैं संज्य दाधा में तक मेरी चाह नहीं लाए है सटेदा यूट्यूब में बड़ी बदनामी होगी अपकी मैं प्रेदर में रड़ी मिलोगे और साथ में फॉच लेता है पसा नहीं और मैं हमेंशे यही पोई यूप आपका जाओ लूप जो आपका प्रेश्टर प्रेश्ट आपका जाता हुआ कर दिए झार धिए झाल प्रेश प्रेश्टर ग्रेश्टर बाद। ये शो जो, जो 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 सुधा का जो कारेक्टर है वो सिंदूर लगाता है बिदनी लगाता है मंगल सुत्र लगाता है तो यह लगा सिंदूर और अब मैं लगाऊंगी अपनी छोटी सी लाल वाली बिंदी अब मैं रड़ी होवे हूं मैं इवासे सुधा बन गई हूं और अब मैं जा रहे हूं आप देखेंगे जब एपिसोड टेलिकस्ट होगा वो सीन मैं आप अपको मैं नहीं दिखाऊंगी इस्टोरी भी नहीं बताऊंगी क्या हो रहा है थाकि आप लोग हमारा एपसोड देखो और आप अज का एपसोड आपको पसंना आया हो सी यू निक्स वीक बाइ